सबी विध्यार्थियों और श्रोताओं को हिंदी दिवश की शुब कामना हिंदी कविता में अनेक महान कवी हुए जिनोंने काल जई काव्य की रचना की अमीर खुषरों से लेके प्रयोगवाद के प्रवर्तक अग्यें तक महान कवियों ने अपनी कविताओं से हिंदी साहित्य की सम्रद्धी की बक्तिकाल में मीरा, सूर, तुलसी और जाईसी की रचनाएं मानवता का संदीश देती है वहीं आधुनिक युग में प्रसाद, पंत, निराला और महादेवी ने छायावाद के रूप में हिंदी कविता को एक नई उंचाईयों तक पहुँचाया हिंदी काव्य की इस सम्रद्ध परंपरा में हमें समाज और जीवन की विसंगतियों के प्रति विद्रोह के भाव भी मिलते हैं संत कबीर इस विद्रोही काव्य परंपरा के प्रतिनीदी कवी है उनी की परंपरा में महा कवी निराला हुए और आधोनिक युग में बाबा नागारजुन ने भी कबीर के दिखाए मार्क पर चलते हुए जन जीवन की विसंगतियों को अपनी कवितावक्त के माध्यम से व्यक्त किया आज हम बात करेंगे बाबा नागारजुन की उस अनोखी अलबेली शक्षियत के बारे में जिसके कारण उन्हें हिंदी कविता का हर्फन मोला कवी भी कहा जा सकता है नागारजुन जन कवी थे जनता के दुख दर्द को उसकी आसा आकांगशा को उन्होंने अपनी कविताओं का आधार बनाया अपनी एक कविता में वे लिकते हैं जनता मुझसे पूच रही है क्या बतलाओं जन कवी हूं में साफ कहूंगा क्यों हकलाओं जनता के मनोभावों को उन्होंने अपनी कविता में व्यक्त किया है और बिल्कुल बगेर किसी से डरे हुए सपाट बयानी उनकी कविताओं में देखने को मिलती है इस सपाट बयानी का इस बेलाग अभिव्यक्ति का एक उदाहरन है वे लिखते हैं गुंगा रहोगे गुड मिलेगा रुत हंसेगी दिल खिलेगा पैसे जरेंगे पैड हिलेगा सिरगा यब टोपा सिलेगा गुंगा रहोगे गुड मिलेगा यहां गुंगा रहना तमाम विसंगतियों को तमाम अन्याई और अत्याचार को चुप चाप सहन करते जाना है अन्याय अत्याचार को सहन करता जाए लेकिन इसके बावजूद उन अत्याचारियों से चिपका रहे उनकी चापलूसी करता रहे तो कोई न कोई फाइदा वो उठा लेता है नागारजुन खुद कम्मिनिष्ट विचारदारा से कुछ हद तक प्रभावित थे उनके मन में भी समाजवाद का आदर्स था जिस समाजवाद का सपना रूस ने दिखाया और बाद में जो कम्मिनिष्ट सासन चीन में प्रचलित हुआ नागारजुन रूस के कम्मिनिष्ट सासन से प्रभावित रहे लेकिन वही कम्मिनिष्ट सासन जब माओं के नेतरत में ताना शाही की और बढ़ने लगा हिंदी चीनी भाई-भाई के नारे को दर किनार करते हुए जब 1962 में चीन ने भारत पर आकरमन कर दिया तो फिर नागारजुन चुप नहीं रह पाई एक तरफ तो उन्होंने कम्मिनिष्ट विचारदारा का कुछ हद तक शमर्तन किया है लिखा है रोजी रोटी हक की बातें जो भी मुह पर लाएगा कोई भी हो निश्चे ही वह कम्मिनिष्ट कहलाएगा लेकिन कम्मिनिज्म का चाइनीज मॉडल कम्यूनिज्म का माओ मॉडल उन्हें बिलकुल पसंद नहीं आया क्योंकि माओ भारत का दुश्मन था माओ के बारे में उन्होंने लिखा है कौन है वह माओ बेगाना है वह माओ आओ इसको नफरत की थूंकों से नहलाओ आओ इसके खुनी दात उखाड़ दे यही ग्रणा पाकिस्तानी सासक अयूब के प्रती भी दिखाई देती है जब वे यह लिखते हैं जार देंगे अयूब का हिटलरी गुमान खबरदार दुश्मन दुश्मन सावधान नागार जुन के मन में अपने देश के प्रती स्रद्दा का भाव था वो लिखते हैं खेत हमारी भूमी हमारी सारा देश हमारा है इसी लिए तो हमको इसका चपा-चपा प्यारा है नागार जुन का मूल गाउं तरुनी गाउं था अपने गाउं को याद करते वे बे लिखते हैं याद आता मुझे अपना वहतरूनी गाउं याद आते लीचियां और आम आजादी के बाद कुछ परिस्तितियां बदली लोगों को एक उम्मीद बंदी कि बहुत बड़ा परिवर्तन होगा उस परिवर्तन को भी बादा नागार्जुन ने अपनी कविता में व्यक्त किया कि आजादी की कलियां फूटी पाँच साल में लगेंगे फूल पाँच साल में फल निकलेंगे रहे पंतजी जूला जूल पाँच साल कम खाओ भाईया गम खाओ दस पंद्रह साल अपने ही हाथों से जोंको अपनी ही आँखों में दूल लोक तंत्र की विफलताओं से बाबा नागार्जुन का हरदय बुरी तरह से व्यतित था राजनिती की विशंगतियों के प्रति अब उन्होंने अपना आक्रोश कविताओं में व्यक्त किया है और बदलती हुई दशाओं को हकीकत के रूप में सामने रखते वे वे कहते हैं सपने में भी सचन बोलना वरना पकड़े जाओगे बैया लखनव दिल्ली पहुँचो मेवा मिसरी पाओगे माल मिलेगा रेत सको यदि गला मजूर किसानों का हम मर्भुकों से ही क्या होगा चरण गहो स्रिमानों का नागारजुन ने आजादी से पहले 1942 के भयानक अकाल को देखा जिसमें करोडों लोग भूख से मारे गए उस अकाल के इस्थिति का वर्णन उन्होंने अपनी कविता अकाल और उसके बाद में किया है पर लिखते हैं कई दिनों तक चूलहा रोया चक्की रही उदास कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उसके पास कई दिनों तक लगी भीत पर छिपकलियों की गस्त कई दिनों तक चूहों की भी हालत रही शिकस्त क्योंकि गर में खाने के लिए बिलकुल भी अनाज नहीं है ऐसी इस्तिती में उन्होंने चूले और चक्की का मानवी करन किया है कि अनाज के अभाव में चूला रो रहा है चक्की उदाश है और उस परिवार पर आस्रित प्राणी भी व्यथित है लेकिन उस गर में जब अनाज आता है तो बदली हुई परिस्ति के बारे में नागारजुन लिखते है दाने आये घर के अंदर कई दिनों के बाद धुआ उठा आंगन से उपर कई दिनों के बाद चमक उठी घर भर की आँखें कई दिनों के बाद कवे ने खुजलाई पांखें कई दिनों के बाद नागारजुन ने उन अनाम करांतिकारियों के परती अपनी स्रद्दा और नमन का भाव व्यक्त किया है जो इतिहास और साहित्य में इस्थान नहीं पा सके जो आजादी को देख नहीं पाए वे लिखते हैं जो हो नहीं सके पूर्ण काम में उनको करता हूं प्रणाम कृत कृत नहीं जो हो पाए प्रत्युतफासी पर गए जूल कुछ ही दिन बीते हैं फिर भी यह दुनिया जिनको गई बूल उनको प्रणाम इसी संबंद में वे आगे कहते हैं जिनकी सेवाएं अतुल निये पर विज्यापन से रहे दूर प्रतिकूल परस्थतियों ने जिनके कर दिये मनोरत चूर-चूर उनको प्रणाम उन शहीदों को प्रणाम जो अपना विज्यापन नहीं कर पाए जो इस दुनिया के इतिहास में अपना स्थान सुरक्षित नहीं कर पाए उन असंखे अनाम शहीदों को नागारजुन ने अपना नमन प्रेशित किया है कल नागारजुन की रचनाओं में हमें मुख्य रूप से आक्रोष का स्वर दिखाई देता है विशमताओं और अन्याई के प्रती एक उग्रता का भाव दिखाई देता है लेकिन नागारजुन को हर्फन मौला कवियों ही नहीं का जाता उन्होंने अपनी कविताओं में कौमल भावों को भी व्यक्त किया नागारजुन ने कालिदास के साहित्य को आदार बना कर एक कविता लिखी कालिदास सच शच बतलाना कालिदास ने एक महा काव्य लिखा था रगुवंच जिसमें भगवान राम के वंच का वर्नन है रगुकुल रीद का वर्नन है भगवान राम के पिता महा और राजा दसरत के पिता अज के विलाप को रगुवंस में दर्शाया गया है नागार जुन कालिदास से पूछते हैं कालिदास सच सच बतलाना इंदुमती के मरतिशोक से अज रोया या तुम रोये थे कालिदास सच सच बतलाना अपनी पतनी रानी इंदुमती के विरह में अज का विलाव नागारजुन को ये लगता है कि रगुवंश में अज विलाव नहीं कर रहे हैं उस रगुवंश में अज के माध्यम से कालिदास ने अपनी मनोविथा को प्रस्तुत किया है इसी तरह कालिदास का एक महा काव्य है कुमार संभव जिसमें शीव के तीसरे नेतर से कामदेव के भश्म होने का उलेख है और कामदेव के भश्म होने पर रती का करुणा दाई विलाब हमें देखने को मिलता है उस करुणा जनक विलाब के बारे में नागारजुन फिर से प्रश्न करते हैं शीवजी की तीसरी आंक से निकली हुई महाजवाल में दरतमिश्रित सूखी समदासम कामदेव जब बश्म हो गया नागारजुन फिर से प्रश्न करते हैं कि कामदेव के बश्म होने पे रती का जो विलाब है उसमें एक सच्चाई का अंस है और वो सच्चाई तब ही आ सकती है जब वह विलाब वह वेदना कवी के रदय में भी रही हो इसी तरह कालिदास का एक प्रशिद खंड काविय है मेग दूत जिसमें अलकापुरी से निश्काशित यक्ष मेग को बादल को संदेश्वाहक बनाकर अपनी पीडा को व्यक्त करता है विलाब करता है उस आसाडी सांज के बादल के बारे में नागारजुन फिर से प्रश्ण करते हैं वर्सा रितु की सिनिग्द भूमी का प्रथम दिवश आसाड मास का देख गगन में शाम गन गटा विदुर यक्ष का मन जब उच्टा खड़े खड़े तब हाथ जोड़ कर चित्रकूट के सुबग शिकर पर उस बेचारे ने बेजा था जिनके ही द्वारा संदेशा उन पुस्करा वर्तमेगों का साथी बनकर उड़ने वाले कालिदास सच बतलाना पर पीडा से पूर पूर हो ठक ठक कर ओ चूर चूर हो अमल धवलगिरी के शिकरों पर प्रीवर तुम कब तक सोई थे रोया यक्ष कि तुम रोये थे कालिदास सच सच बतलाना पस्तूत है एक कवी एक साहित्यकार अपने रदय की पीडा को ही काव्य के कहानी के साहित्यक रचना के माध्यम से व्यक्त करता है इसी सत्य को नागारजुन ने इस कविता में व्यक्त किया है नागारदुन के काविय में प्रकरती के कौमल सुरूप भी हमें कौमल चित्र भी हमें दिखाई देते हैं एक कविता है बादल को घिरते देखा है यहां दो शब्द है एक है गिरना और एक है घिरना दोनों शब्दों का पहत्रीन तालमेल इस कविता में दिखाई दिता है कवी लिखता है अमल धवल गीरी के शिकरों पर बादल को गिरते देखा है छोटे-छोटे मौती जिसे उसके शीतल तुहिन कणों को मान सरोवर के उन स्वरनिम कमलों पर गिरते देखा है बादल को घिरते देखा है हिमाले प्रदेश और मानसरोवर प्रदेश में चारों तरफ बादल घिरे हुए हैं उस प्राकर्तिक सौंदरिय को नागारजुन ने इस कविता में व्यत्त किया है इस तरह नागारजुन की कविता में कौमल और कठोर दोनों तरे के भाव दिखाए देते हैं उनकी कविता में अगर विनास के द्रश्य हैं तो निर्मान का संदेश भी हैं वास्तों में नागारजुन हिंदी कविता के हर्फन मोला कवी है